साल 2024 में दो सूरिग रहन लगने जा रही है पहला सूरिग रहन आठ अप्रिल को लगने वाला है दार्मिक दृष्टी से देखा जाए तो सूरिग रहन को एक शुब घटना नहीं माना जाता सूरिग रहन लगने के साथ ही सूतकाल भी लग जाता है लेकिन भारत में ये सूरिग रहन दिखाई नहीं देगा इसलिए सूतकाल भी माने नहीं होगा फिर भी इस दौरान कई तरह के नियमों का ध्यान रखा जाता है आए इस वीडियो में आगे जानते हैं साल 2024 का पहला सूरिग रहन आठ अपरिल को सोमवार के दिन लगने जा रहा है जिसकी शुरुआत 9 बचकर 12 मिनट से होगी और मद्य रातरी 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा ये सूरिग रहन की अबधी लगभग 4 घंटे 25 मिनट की होगी ये ग्रहन मीन राशी और रेवती नक्षत्र में लगेगा आठ अपरिल को रगने वाला सूरिग रहन एक पूर्ण सूरिग रहन होगा जिसे खग्रास सूरिग रहन भी कहते हैं जब चंद्रमा पृत्वी और सूरिग के बीच से गुजरता है इस दोरान कुछ समय के लिए चंद्रमा सूरिग की रोशनी को धर्ती तक पहुचने से रोग देता है इस गटना को सूरिग रहन कहा जाता है हिंदू मानेताओं के अनुसा ग्रहन काल में भोचन करना बढ़चित माना जाता है लेकिन ग्रहन काल में श्राद किया जा सकता है तो तक काल के नियम किसी बालक, विद्ध या फिर रोगी व्यक्ति पर लागू नहीं होते इस बात का बिध्यान रखे कि सूरिग ग्रहन को नगन आँखों से नहीं देखना चाहिए इस दोरान किसी धार्मिक स्थल या यात्रा आदी पर नहीं जाना चाहिए सूरिग ग्रहन को दोरान बाल काटना, नाखुन काटना, तेल मालिश करने के भी मना ही होती है